हेलो एवरीवन, स्वागत आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास नाइन्थ की साइंस का चैप्टर नंबर टेन गुरुत्वाकर्षण। गुरुत्वाकर्षण मीन्स Gravitation के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, गुरुत्वाकर्षण के बारे में बताया गया है इसमें पूरे चैप्टर में हम क्या-क्या, किन-किन चीज़ों के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम, यानी कि जो न्यूटन का यूनिवर्सल लॉ ऑफ Gravitation था उसके बारे में। उसके बाद यह है उत्प्लावन बल मीन्स बियॉन्ड जो फोर्स होता है उसके बारे में। गुरुत्वीय त्वरण एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जिसका मान 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। ओके, उसी के बाद जो है इसमें दिए गए हैं कि इसमें बल क्या होता है, तो फोर्स होता है जी गुरुत्व गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक मीन्स ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, एम वन होता है किसी ऑब्जेक्ट का मास, ये सेकंड ऑब्जेक्ट का मास होता है, और आर होती है दो वस्तुओं के बीच की दूरी या कह लीजिए डिस्टेंस बिटवीन ऑब्जेक्ट, ठीक है। उत्प्लावन बल में अगर हम बात करें तो यहाँ पे होता है प्रणोद और दाब, थ्रस्ट और प्रेशर होते हैं, जिसमें प्रेशर होता है फोर्स अपॉन एरिया, ठीक है। आ, फिर यहाँ पे देखिए Gravitation निकालने का फॉर्मूला दिया गया है, जी एम और आर स्क्वायर होता है। यहाँ पे जो एम होता है ये अर्थ आ, का मास होता है, तो मास ऑफ अर्थ कह सकते हैं इसे। आर होती है इसमें रेडियस और जी होता है ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। जहाँ पे इस ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की वैल्यू कितनी होती है, six point six seven into ten eleven raise to power minus eleven newton metre square per kilogram square. तो यहाँ पे दो चीज़ इंपॉर्टेंट है, एक है ये वाली वैल्यू ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट को हम कैपिटल जी से डिनोट करते हैं, और एक जो वैल्यू इंपॉर्टेंट है वो है acceleration due to gravity, gravity जिसे हम स्मॉल जी से डिनोट करते हैं, जिसकी वैल्यू 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होती है, और ये पूछी जाती है कि किसकी वैल्यू कितनी होती है। ओके, इसके अलावा न्यूटन के नियम में हम एक और चीज़ पढ़ेंगे जिसमें हम वेट निकालना सीखेंगे, और यहाँ से एक दो न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं। तो वेट का फॉर्मूला यहाँ से एम जी होता है, मास इंटू गुरुत्वीय त्वरण यानी कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है, या ग्रेविटी याद रख लीजिए, सिर्फ मास इंटू ग्रेविटी। ओके, चलिए अब शुरू करते हैं चैप्टर। सबसे पहले हम बात करते हैं पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल, ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अर्थ क्या होता है। अगर हम कोई एक पत्थर बिना धक्का दिए फेंकते हैं एक ऊंचाई से, और वह पत्थर पृथ्वी की ओर त्वरित होता है, मतलब पृथ्वी की तरफ जो है जाता है। जब पत्थर धरती की तरफ त्वरित होता है, एक्सेलरेटेड टुवर्ड्स अर्थ, तो पता चलता है कि कोई एक बल उस पत्थर पर लग रहा है। वह बल जो किसी भी वस्तु को धरती के केंद्र की तरफ खींचता है वही क्या है, पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल कहलाता है, gravitational force of the earth कहते हैं उसे, ठीक है। इसका मतलब है कि पत्थर भी धरती को आकर्षित करता है, यानी इस ब्रह्मांड में सभी वस्तुएं एक दूसरे को आकर्षित करती है। तो ये क्या था गुरुत्वाकर्षण का नियम, इसके अनुसार क्या था कि धरती पे जो भी चीजें हैं वो क्या करती हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करती हैं।
ठीक, देखिए आगे है सर आइजैक न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण का नियम दिया। तो ये पूछ सकते हैं गुरुत्वाकर्षण का नियम किसने दिया और कब दिया। सोलह सौ सत्तासी में आइजैक न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण का नियम दिया था। इसके नियम के अनुसार क्या था कि न्यूटन को गुरुत्वाकर्षण के नियम के अनुसार दो पिंडों के बीच गुरुत्वाकर्षण बल उनके द्रव्यमानों के गुणनफल का अनुक्रमानुपाती और उनके बीच की दूरी के वर्ग का व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो ये तो समझ नहीं आएगा, चलिए ऐसे देखते हैं। उसने वही कहा कि every mass in the universe, वही द्रव्यमान जो होता है वो क्या करता है, अट्रैक्ट करता है एवरी अदर मास। ठीक है, एक द्रव्यमान जो है जिस चीज का वो किसी और दूसरी चीज के द्रव्यमान को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। साथ ही आगे इसने बताया कि आ, और ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है प्रोडक्ट ऑफ टू मासेस और इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है जो डिस्टेंस होता है उनके बीच के स्क्वायर का। ठीक है, तो यहाँ पे हमने इसको डिफाइन करके लिखा है कि मान लेते हैं एम वन और एम टू, ये दो वस्तुएं हैं, एम वन और एम टू, और दो वस्तुएं ए और बी एक दूसरी से डी दूरी पर रखी हुई हैं। दोनों वस्तुओं के बीच आकर्षण, ए और बी दो चीज़ हैं, एम वन और एम टू, ये इनका द्रव्यमान मास हो गया और ये डिस्टेंस डी पर रखी हुई है। ठीक है, तो ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगी, तो यहाँ पे जो फोर्स होगा वो क्या होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा M one into M two के, और फोर्स इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा इनके डिस्टेंस के स्क्वायर के, वन बाई डी स्क्वायर के। तो ये जो है दो डेफिनेशन यहाँ से निकल के आती हैं। फिर जब हम इन दोनों ही इक्वेशन को कंबाइन करेंगे, जहां पर हम फोर्स को एक तरफ और इसको एक तरफ लिखेंगे, तो हमारे पास क्या बनेगा कि force equal to M one M two या कह लीजिए अपॉन डी स्क्वायर। ये यहाँ से डेफिनेशन यहाँ से निकल के आ जाएगी जब हम इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को कंबाइन करके देखेंगे। ठीक है, ये आ गई। अब यहाँ पे फोर्स की इकाई न्यूटन, एम की इकाई मास की केजी और डिस्टेंस की मीटर। ठीक है, फिर बात आती है गुरुत्वाकर्षण बल की। तो इस बार हमने गुरुत्वाकर्षण बल भी जोड़ दिया इसमें, G into M one M two by D square. ये जी क्या है, ये होता है ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। इन, इसको क्या कहते हैं, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट कहते हैं, जहां पर जी सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक यानी कि universal gravitational constant. Universal gravitational constant को कैपिटल जी से डिनोट किया जाता है। तो यहाँ पे जो फॉर्मूला आ गया G M one M two by D square. ठीक है, इनका मान कहीं भी दो वस्तुओं के लिए सभी स्थानों पर, तो, ओके, यहाँ पे सिर्फ इसकी याद रखिए कौन इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है six point six seven into ten raise to power minus eleven, universal gravitational constant की वैल्यू। ठीक है, ओके, चलिए आ, आगे देखिए न्यूटन के गति का तीसरा नियम और गुरुत्वाकर्षण के नियम में संबंध, रिलेशन क्या है Newton third law of motion और न्यूटन लॉ ऑफ Gravitation में। देखिए न्यूटन के तीसरे नियम के अनुसार क्या है कि किसी भी क्रिया के लिए ठीक उसके बराबर लेकिन विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। Every object exerts equal and opposite force on other object but in opposite direction. ठीक है, कि विपरीत दिशा में प्रक्रिया, प्रतिक्रिया होती है। ये था न्यूटन का थर्ड लॉ। न्यूटन का जो Gravitation का लॉ आया उसने क्या कहा गया, न्यूटन लॉ ऑफ Gravitation, हर एक वस्तु इस ब्रह्मांड में हर दूसरी वस्तु को आकर्षित करती है। स्वतंत्र रूप से गिरा पत्थर और धरती क्या करते हैं, एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, अतः पृथ्वी उसे अपने केंद्र की ओर खी-, खींचती है। लेकिन न्यूटन की गति के तृतीय नियम के अनुसार पत्थर द्वारा भी पृथ्वी को अपनी ओर खींचना चाहिए, और वास्तव में क्या होता है, पत्थर भी क्या करती है, पृथ्वी को अपनी तरफ खींचता है। पृथ्वी तो खींचती ही है पृ-, आ, पत्थर को अपनी तरफ, लेकिन पत्थर भी खींचता है पृथ्वी को अपनी तरफ। Force equal to mass into acceleration. ये आप देखिए, पत्थर का द्रव्यमान कम होने के कारण उसके वेग में त्वरण जो होता है वो 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। त-, आ, ये वेग का मतलब क्या है कि हमें दिखाई देता है कि हाँ पृथ्वी जो है उसे, आ, खींच रही है अपनी तरफ, वो पृथ्वी की तरफ आ रहा है। लेकिन पृथ्वी का द्रव्यमान ज्यादा होने के कारण उसका त्वरण जो होता है ये इतना होता है जो हम देख नहीं पाते, जो इतना कम होता है कि हमें अनुभव भी नहीं हो सकता है। ठीक है, इतना कम होता है पृथ्वी का, आ, जो त्वरण होता है। किस लिए? क्योंकि पृथ्वी का द्रव्यमान ज्यादा होता है। लेकिन पृथ्वी और पत्थर, मतलब धरती और पत्थर दोनों ही क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को आकर्षित कर रहे हैं। तो ये था गुरुत्वाकर्षण का नियम। ठीक है, चलिए अब इंपॉर्टेंस क्या है इसकी, importance of universal law gravitation. इससे हमें क्या पता चला, हमें पृथ्वी से बांधे रखने वाला बल है, the force that bind us to the earth. पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति किस कारण, गुरुत्वाकर्षण के नियम के कारण, the motion of moon around the earth. इसके अलावा सूर्य के चारों ओर ग्रहों की गति के, अ, कारण क्या है, यूनिवर्सल लॉ ऑफ Gravitation. और चंद्रमा और सूर्य के कारण जो ज्वार भाटा आता है वो भी किसका कारण है, ग्रेविटेशनल लॉ। ठीक है, तो ये इसकी इंपॉर्टेंस है। आगे है मुक्त पतन। मुक्त पतन मीन्स फ्री फॉल, कोई, आ, free fall of an object. तो देखिए क्या है मुक्त पतन, जब किसी वस्तु को ऊपर की ओर फेंका जाता है तब यह एक निश्चित ऊंचाई तक पहुंचकर नीचे की ओर गिरना आरंभ कर देती है, क्योंकि उस पर क्या बल, कौन सा बल होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स होता है। ठीक है, किसी वस्तु का पृथ्वी के गुरुत्वीय बल के प्रभाव में गिरना मुक्त पतन कहलाता है। मुक्त पतन में वस्तु के वेग की दिशा में कोई परिवर्तन नहीं होता क्योंकि वह हमेशा पृथ्वी की तरफ ही गिरती है। लेकिन वस्तु के वेग के परिमाण में परिवर्तन होता है, दिशा में कोई परिमर-, अ, परिवर्तन नहीं, डायरेक्शन में कोई चेंज नहीं आएगा, लेकिन मैग्नीट्यूड में चेंज आएगा। पृथ्वी के गुरुत्वीय बल के कारण वस्तु के वेग में परिवर्तन, वस्तु के, अ, गुरुत्वीय बल के कारण जो वस्तु के वेग में परिवर्तन आता है उसे क्या कहते हैं, गुरुत्वीय त्वरण कहलाता है वो।
ठीक है, क्या कहते हैं उसे, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कहते हैं, और इसे हम स्मॉल जी से प्रदर्शित करते हैं। और इसका जो मात्रक होता है सेम वही होता है जो एक्सेलरेशन का होता है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का भी क्या होता है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर ही मात्रक होता है। ठीक है, आगे है गुरुत्वीय त्वरण और पृथ्वी पर उसका नाम। स्वतंत्र रूप से गिरती हुई वस्तु में पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण उत्पन्न त्वरण गुरुत्वीय त्वरण कहलाता है। इसे जी से प्रदर्शित किया होता है। इसकी दिशा सदैव पृथ्वी के केंद्र की तरफ होती है। तो देखिए ये हमने लिया जी, आ, वही जो हमने पढ़ा था ग्रेविटी में, फोर्स इक्वल टू, सबसे पहले जो जी है यहाँ पे क्या है, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट हो गया। यहाँ पे ये m जो है, एम ई है, मास ऑफ द अर्थ है जो कैपिटल एम लिखा हुआ है, और एक स्मॉल एम है वो क्या है, मास ऑफ एन ऑब्जेक्ट। और ये आर क्या है, आर है रेडियस ऑफ द अर्थ. ठीक है, तो ये बता दिया गया है यहाँ पे। लेकिन हमने पढ़ा है कि force equal to M G भी होता है, मास इनटू ग्रेविटी भी होता है फोर्स। तो इस फोर्स की वैल्यू को हम कहाँ रखेंगे, फर्स्ट वाली इक्वेशन में रखेंगे। तो ये गलत हो रखा है यहाँ पे, इसको छोड़ दीजिए। चलिए फर्स्ट वाला सही है कि हमने यहाँ पर इसकी वैल्यू रख दी। ठीक है, फिर हम क्या करेंगे, जी को, ग्रेविटी को इधर की इधर रखेंगे और बाकी को इधर लेके आएंगे। G into M E small M और एम इंटू आर स्क्वायर। इस मास ऑफ ऑब्जेक्ट से ये आ, कट जाएगा, ये वाला मास। तो यहाँ पे बचा G into M E gravitation और मास ऑफ अर्थ अपॉन में आर स्क्वायर. ठीक है, तो ये बच जाएगा यहाँ पे। उसके बाद देखिए यहाँ पे हमें वैल्यू पता है Gravitation की कितनी होती है, सिक्स पॉइंट, Gravitation की value six point six seven three into ten raise to power minus eleven होती है। फिर mass of the earth six into ten raise to power twenty four K G होती है और पृथ्वी की त्रिज्या six point four into ten raise to power six होती है। फिर इन्हें सॉल्व करेंगे तो यहाँ से जो ग्रेविटी की वैल्यू निकल कर आएगी वो आएगी nine point eight metre per second square. Okay, तो निकालनी नहीं सीखनी है हमें, सिर्फ इसका रिजल्ट पता होनी चाहिए कि ग्रेविटी की value nine point eight metre per second square है। ठीक है, ये स्कूल में काम आता है जहाँ पे बच्चे को सोल्व करके दिखाना पड़ता है पूरा अच्छे से। ठीक है, तो ग्रेविटी की वैल्यू याद रखिए, पृथ्वी का जो मास है वो याद रखिए, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट क्या है ये याद रखिए। ये छोटी छोटी चीज़ें जो है इसमें इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये आएगा। चलिए अब आ रहा है रिलेशनशिप क्या है बिटवीन गुरुत्वीय त्वरण मीन्स गुरुत्वीय त्वरण जिसे small G acceleration due to gravity और ग्रेविटेशनल कांस्टेंट कैपिटल जी के बीच में। तो क्या होता है, स्मॉल जी इक्वल टू होता है gravitational constant into mass of earth upon R square. ठीक है, तो ये पूछी जा सकती है कि व्हाट इज द रिलेशनशिप या difference between G and G, मतलब कैपिटल जी और स्मॉल जी में। तो ये आपको ये इसका रिजल्ट ये पता होना चाहिए। ओके, चलिए आगे बात करें हम गुरुत्वीय त्वरण मीन्स ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन और गुरुत्वीय स्थिरांक जिसे ग्रेविटेशनल कांस्टेंट कहा जाता है, इसे हम कैपिटल जी से दिखाते हैं। इनका मान 9.8 मीटर पर सेकेंड, इसका मान ये होता है। इसका मान भिन्न भिन्न स्थानों पर भिन्न होता है, ठीक है। और इसका मान कैसे होता है? स्थिर होता है। It values remain constant always and everywhere. इसका मात्रक मीटर पर सेकंड स्क्वायर, इसका न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर। देखिए ये एक क्या है, सदिश राशि है, मीन्स Gravitation कांस्टेंट जो है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन कैसी है, वेक्टर क्वांटिटी है। और गुरुत्वीय स्थिरांक जो कांस्टेंट है वो कैसी है, स्केलर क्वांटिटी है, अदिश राशि है, ये याद रखिए। ओके, चलिए एक क्वेश्चन आता है, 150 ग्राम और 500 ग्राम के पत्थर एक मीनार की चोटी से गिराए जाए तो कौन सा पत्थर पृथ्वी पर पहला पहले पहुंचेगा और क्यों? ठीक है, तो इसमें देखिए कोई भी जो है ऐसा नहीं होगा कि कोई हल्के मास जिसका कम है वो जल्दी पहुंच जाएगा या जिसका द्रव्यमान ज़्यादा है वो देर से पहुंचेगा, तो ऐसा नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे आप रीज़न पढ़ सकते हैं। एक ही ऊंचाई से गिराए जाने पर भिन्न भिन्न द्रव्यमान के पिंड एक ही साथ पृथ्वी की सतह पर पहुंचेंगे। कारण क्या है? क्योंकि पृथ्वी की ओर गिर, गिरते हुए पिंड का त्वरण जो है उसके द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। ठीक है, तो वो दोनों क्या होंगे, साथ में ही पहुंचेंगे, चाहे वो भारी है चाहे वो हल्के हैं, लेकिन जब वो एक जगह से गिराए जाएंगे तो वो धरती पर एक साथ ही पहुंचेंगे। ठीक है, ये क्वेश्चन आता है तो याद रखिए। चलिए आगे हम बात कर रहे हैं द्रव्यमान और भार की। सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं मास क्या होता है। तो देखिए मास किसी वस्तु में निहित पदार्थ का परिमाण क्या होता है, उसका द्रव्यमान होता है। Mass of a body is the quantity of matter contain, या किसी वस्तु के जड़त्व का माप क्या है, द्रव्यमान है। कैसी क्वांटिटी है, अदिश राशि है। अदिश राशि मीन्स स्केलर क्वांटिटी है। स्केलर क्वांटिटी में मैग्नीट्यूड तो होता है लेकिन डायरेक्शन नहीं होती है। इसका एसआई मात्रक पूछा जाए तो मास का एसआई एसआई यूनिट होती है किलोग्राम, जिसे केजी से प्रदर्शित करते हैं। ओके, तो देखिए किसी वस्तु का द्रव्यमान सर्वत्र समान रहता है। Mass of a body is constant and does not change from place to place. वो हमेशा कैसी रहती है, कांस्टेंट रहती है। मास को स्मॉल एम से प्रदर्शित किया जाता है और mass of a body can not be zero. कभी भी जो है मास शून्य नहीं होता है किसी भी वस्तु का, ये याद रखिए। ये तीनों चीज इंपॉर्टेंट है मास से रिलेटेड। फिर बात आती है वेट की, भार की। किसी वस्तु का भार वह बल है जिससे पृथ्वी उसे अपनी ओर आकर्षित करती है। The force with which an object is attracted towards the center of the earth is called the weight of the object. हम जानते हैं कि force equal to mass into acceleration होता है, F equal to M A होता है। और गुरुत्वीय बल के कारण क्या कहलाती है, इस एक्सेलरेशन की जगह हम क्या यूज करते हैं, जी, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, गुरुत्वीय त्वरण। तो F equal to M G भी लिख सकते हैं। अब देखिए, लेकिन पृथ्वी द्वारा आरोपित बल भार Force of attraction of the earth of an object के कारण इसे किससे प्रदर्शित करते हैं? डब्ल्यू से, वेट से। इस फोर्स को हम किससे प्रदर्शित कर रहे हैं? वेट से, और वेट हो गया अब हमारा एम जी, ठीक है। अतः भार क्या है? एक बल है जिसका एसआई मात्रक न्यूटन है, क्योंकि फोर्स का न्यूटन होता है तो वेट का भी यहाँ पे न्यूटन हो जाएगा, ठीक है। चलिए एक किलो भार को परिभाषित कीजिए और इसका न्यूटन से संबंधित। देखिए हम, हम जानते हैं कि W equal to M G होता है। अब इसने कहा एक किलो भार यानी कि मास दे दिया इसका। अब ग्रेविटी की वैल्यू हमें पता है कितनी होती है, one K G into nine point eight. अब वेट किस में आएगा? न्यूटन में आएगा, तो ये नाइन पॉइंट एट न्यूटन आ गया, ठीक है, वही बताया गया ये। चलिए अब डिफरेंस देखिए, किसी वस्तु में निहित कुल द्रव्य की मात्रा क्या कहलाती है? वस्तु का द्रव्यमान कहलाती है। और जिस भार क्या होता है, जिस गुरुत्वीय बल से पृथ्वी किसी वस्तु को अपने केंद्र की ओर खींचती है वह वस्तु का भार होती है। ओके, यही बताया गया W equal to M G होता है और जड़त्व का माप होता है द्रव्यमान, हमेशा समान रहता है, ये भिन्न भिन्न स्थानों पर भिन्न भिन्न होता है। द्रव्यमान का माप भौतिक तुला द्वारा करते हैं और भार का माप कमानीदार तुला द्वारा करते हैं। अदिश राशि है, भार एक वेक्टर क्वांटिटी है। किसी स्थान पर जी का मान शून्य होने पर भी द्रव्यमान का परिमाण नहीं बदलता है, और ये जी का मान शून्य हो गया अगर तो द्रव्य वस्तु का भार भी क्या हो जाता है, शून्य हो जाता है। लेकिन द्रव्यमान हमने पढ़ा है, द्रव्यमान कभी होता ही नहीं शून्य है। अगर जी का मान शून्य है तो भी द्रव्यमान शून्य नहीं होता है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं जी को प्रभावित करने वाले कारक। पृथ्वी एक पूर्ण गोला नहीं है। पृथ्वी की त्रिज्या ध्रुवों से विषुवत वृत्त की ओर जाने पर बढ़ती है, इसलिए जी का मान ध्रुवों पर विषुवत वृत्त की अपेक्षा अधिक होता है। तो क्वेश्चन पूछा जाता है जी का मान कहाँ पर ज्यादा होता है, तो ध्रुवों पर ज्यादा होता है विषुवत वृत्त की अपेक्षा, ठीक है। अधिकांश गणनाओं के लिए पृथ्वी के पृष्ठ पर या इसके पास जी के मान को लगभग स्थिर मान सकते हैं, लेकिन पृथ्वी से दूर की वस्तुओं के लिए पृथ्वी के गुरुत्वीय बल जी के कारण त्वरण समीकरण जी एम डी स्क्वायर से ज्ञात किया जा सकता है, ठीक है। तो पृथ्वी के पृष्ठ इसके या पृथ्वी के आसपास अगर कोई चीज है तो वो वहां पर जी का मान जो होता है, ग्रेविटी का जो मान होता है वो स्थिर मान सकते हैं। लेकिन अगर कोई चीज पृथ्वी से दूर है तो उसका ग्रेविटेशनल जी का मान जो है हमें किसके द्वारा निकालना पड़ेगा, जो हमने सीखा था रिलेशन ग्रेविटेशनल के बीच में, ग्रेविटी और उसके बीच में, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट के बीच में जो डिफरेंस वो रिलेशन है, इसके द्वारा जो है हम इस चीज को निकालेंगे ग्रेविटी को। ओके, तो ये याद रखिए। चलिए आगे है प्रणोद तथा दाब, थ्रस्ट एंड प्रेशर। सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं थ्रस्ट को। थ्रस्ट क्या है? किसी वस्तु की सतह के लंबवत लगने वाला बल या the force acting on an object perpendicular to the surface, ठीक है। जो, जो बल परपेंडिकुलर लगता है वो क्या कहलाता है? थ्रस्ट कहलाता है। और दाब क्या होता है? The effect of thrust per unit area, एक प्रति एकांक क्षेत्र पर लगने वाला प्रणोद वो क्या कहलाता है? दाब कहलाता है। तो दाब इक्वल टू प्रणोद बटा क्षेत्रफल। प्रणोद मीन्स यहाँ पे आप लिख सकते हैं इसको फोर्स ही लिख सकते हैं, अपोन में एरिया, तो pressure equal to F by A.
फोर्स अपॉन एरिया। दाब का मात्रक देखिए, एसआई यूनिट जो होती है उसकी न्यूटन मीटर स्क्वायर होती है, और दाब का एसआई मात्रक क्या है? पास्कल। पास्कल भी में भी आ सकती है, न्यूटन मीटर स्क्वायर भी आ सकती है, और पास्कल पीए से प्रदर्शित किया जाता है। तो याद रखिए दाब का मात्रक प्रेशर का। ओके, दाब को प्रभावित करने वाले आ, कारक कौन से हैं? एक है लगाया गया बल, प्रेशर जो है डिपेंड करता है टू फैक्टर पे, जो फोर्स अप्लाई करते हैं वो, और एक area of surface over which force act, सतह का क्षेत्रफल। ठीक है, उदाहरण देख लीजिए, ऊंचे भवनों के आधार नींव चौड़े बनाए जाते हैं ताकि भवन का भार जो है अधिक क्षेत्रफल लगे और दाब जो है कम बढ़े। नींव जो है वो चौड़ी रखी जाती है, अगर हम भवन भी बनाते हैं तो नींव को चौड़ी रखते हैं। ठीक है, तो ये कारण है। आगे एक पतली और मजबूत डोरी से बने पट्टे वाले बैग को ले जाना जो है मुश्किल होगा अगर हम कंपेयर करें चौड़े पट्टे वाले बैग की अपेक्षा, क्योंकि पतली मजबूत डोरी वाले बैग में बैग का भार बहुत कम क्षेत्रफल पर लगता है और बहुत अधिक दाब उत्पन्न करता है। काटने वाले औजारों की धार तेज होती है, या कह सकते हैं कि उनकी सतह का क्षेत्रफल कम होता है और बल लगाने पर अधिक दाब उत्पन्न करता है और काटने में आसानी होती है। सभी द्रव और गैसें तरल कहलाती है और ये सभी दिशाओं में क्या लगाती हैं? दाब लगाती हैं। ठीक है, आगे एक टर्म है बियोन्सी। ये क्या है? जब कोई वस्तु किसी तरल में डुबोई जाती है तो वस्तु का भार जो पृथ्वी के गुरुत्वीय बल के कारण होता है वस्तु को नीचे की ओर, वह तरल उस पर ऊपर की तरफ बल लगाता है। बियोन्सी क्या होती है? जो ऊपर की तरफ जो पानी में बल लगाया जाता है तरल पदार्थ में, वो बियोन्सी होती है, उत्प्लावन होती है। उत्प्लावन बल जो होता है सदैव ऊपर की तरफ आरोपित होता है। इस बल का परिमाण द्रव के घनत्व पर निर्भर करता है। ठीक है, अगर वस्तु पर लगने वाला गुरुत्वीय बल उत्प्लावन बल से ज्यादा हो गया, मतलब नीचे की तरफ जो बल लग रहा है वो ज्यादा हो गया ऊपर की तरफ लगने वाले बल से, तो वस्तु क्या होगी? डूब जाएगी। ठीक है, लेकिन वस्तु पर लगने वाला गुरुत्वीय बल जो नीचे की तरफ लगता है, देखिए गुरुत्वीय बल के कारण वस्तु को नीचे की ओर, ठीक है, और उत्प्लावन बल जो है ज्यादा हो गया, मतलब ऊपर की तरफ बल ज्यादा लग रहा है, तो वहां पे वस्तु क्या होगी? तैरने लगेगी। जैसे लोहे की कील क्या होती है? डूब जाती है। ठीक है, क्योंकि वहां पर उत्प्लावन बल कम होता है और गुरुत्वीय बल ज्यादा होता है। बल्कि पानी का जहाज पानी की सतह पर तैरता रहता है क्योंकि वहां पर उत्प्लावन बल ज्यादा होता है और गुरुत्वीय बल कम होता है। और ये कौन सा सिद्धांत कहता है? आर्किमिडीज का सिद्धांत कहता है। ओके, चलिए अब बात करें हम डेंसिटी की। डेंसिटी क्या है? किसी पदार्थ का एकांक आयतन द्रव्यमान घनत्व कहलाता है। अगर द्रव्य पदार्थ का द्रव्यमान m व आयतन v है तो घनत्व क्या होगा? तो देखिए डेंसिटी क्या होता है? डेंसिटी होता है the mass per unit volume is called, mass per unit volume. अब यहां से मास पर यूनिट वॉल्यूम क्या है, मतलब मास पर यूनिट वॉल्यूम ऐसे ही लिखेंगे तो ये क्या होगी? डेंसिटी होगी।
तो यहाँ से इसके फॉर्मूले से भी जो है आप इनकी डेफिनेशन याद कर सकते हैं। मास पर यूनिट वॉल्यूम क्या हो जाएगा, डेंसिटी हो जाएगा। तो density equal to M by V, ये याद रखिए। इसका एसआई मात्रक होता है किलोग्राम पर मीटर क्यूब। ठीक है, आगे आर्किमिडीज का सिद्धांत। जब किसी वस्तु को किसी तरल में पूर्णतः या अंशतः डुबोया जाता है तब वस्तु ऊपर की तरफ लगने वाले एक बल का अनुभव करती है। बल वस्तु द्वारा विस्थापित तरल के भार के बराबर होता है। ठीक है, तो आर्किमिडीज में ऊपर की तरफ लगता है। यह पदार्थों का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात करने में उपयोग है। आर्किमिडीज जो प्रिंसिपल है ये यूज किया जाता है to determine relative density of a substance. ठीक है, यह जलायनों और पनडुब्बियों के डिजाइन बनाने में भी प्रयोग किया जाता है। दुग्ध मापी यानी जो हाइड्रोमीटर्स हो, सॉरी हाइड्रोमीटर्स और लैक्टोमीटर, दुग्ध मापी लैक्टोमीटर, ये किस पर आधारित होते हैं? आर्किमिडीज प्रिंसिपल पर बने होते हैं। ठीक है, इसी कारण से लोहे एवं स्टील का बना एक जलयान इतना बड़ा होते हुए भी जल पर तैरता, लेकिन एक छोटी सी पिन जो है वो जल में डूब जाती है। आगे बात कर रहे हैं रिलेटिव डेंसिटी की। आपेक्षिक घनत्व किसी पदार्थ के घनत्व और पानी के घनत्व के अनुपात को आपेक्षिक घनत्व कहते हैं। तो आपेक्षिक घनत्व क्या होता है? रेशो होता है बिटवीन पदार्थ का घनत्व यानी कि डेंसिटी ऑफ सब्सटेंस और density of water, ratio between. तो बस इसको इतना याद रख लीजिए, relative density equal to density of substance और डेंसिटी ऑफ वाटर। तो यहीं से डेफिनेशन निकल जाएगी कि the ratio of density of a substance to that density of water is called relative density. ठीक है, इसका कोई मात्रक नहीं होता है, इट हैज नो यूनिट। चलिए क्वेश्चन देखते हैं इसी पे बेस्ड। सोने का आपेक्षिक घनत्व इतना है, जल का घनत्व इतना है, तब सोने का घनत्व ऐसा ही मात्रक में दीजिए। देखिए सोने का आपेक्षिक घनत्व, यहाँ पे क्या बताना हमें, सोने का घनत्व। सो आपेक्षिक घनत्व रिलेटिव डेंसिटी का फॉर्मूला अभी पढ़ा हमने, क्या होता है, ऊपर जाता है पदार्थ का यानी कि डेंसिटी ऑफ सब्सटेंस और नीचे जाता है डेंसिटी ऑफ वाटर। अब वाटर का डेंसिटी हमें पता है, सब्सटेंस क्या क्या, सोने का हमें निकालना है तो डेंसिटी ऑफ सब्सटेंस हमें निकालना है और आपेक्षिक घनत्व 19.3 दिया है तो रिलेटिव डेंसिटी ऑलरेडी गिवन है तो 19.3 इधर रखेंगे। डेंसिटी ऑफ सोना हमें निकालना है तो इसको हम जो है ऐसे के ऐसे रखते हैं। ठीक है, डेंसिटी ऑफ गोल्ड को हम ऐसे के ऐसे रखते हैं और डेंसिटी ऑफ वाटर कितना है, ten raise to power three. ठीक है, तो ये ten raise to power three इधर आ जाएगी तो ये हो जाएगा 19.3 into ten raise to power three kilogram per metre cube. Okay, तो यही यूनिट लग जाएगी क्योंकि आपेक्षिक घनत्व की तो कोई यूनिट होती ही नहीं है जो 19.3 के पीछे लगी हो, क्योंकि उसमें पढ़ा हमने इसका कोई मात्रक होता ही नहीं। तो जो सोने का निकलेगा ऐसा ही मात्रक वही क्या निकल जाएगा, केजी पर मीटर क्यूब। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। 0.025 एल्यूमिनियम का द्रव्यमान 67 केजी है, एल्यूमिनियम का घनत्व बताइए। अब यहाँ पे रिलेटिव डेंसिटी नहीं पूछा, इसने डेंसिटी पूछा। डेंसिटी का फॉर्मूला हमने ऊपर पढ़ा था, मास होता है अपॉन वॉल्यूम होता है। अब यहाँ पे मास देखिए क्या है, एल्यूमिनियम का द्रव्यमान 67 है और वॉल्यूम क्या है 0.025 मीटर क्यूब, तो ये इसका वॉल्यूम है। इसको बस सोल्व कर लीजिए, यहाँ से आंसर निकलेगा 2680 किलोग्राम पर मीटर क्यूब। ठीक है, आंसर में क्या होगा, इसका किलोग्राम भी आ जाएगा और इसका मीटर क्यूब भी आ जाएगा, मिलके मिलके डेंसिटी निकल जाएगी यहाँ से। तो सिर्फ फॉर्मूला याद रखना है, न्यूमेरिकल आप इजीली निकाल सकते हैं। तो density equal to mass upon volume. Okay, एक और देखिए, किसी वस्तु का द्रव्यमान ज्ञात कीजिए जिसका भार उनचास न्यू, आ, न्यूटन है। तो देखिए इसने कहा mass of an object whose weight is 49 newton. तो हम क्या कह सकते हैं, वेट ऑफ ऑब्जेक्ट कितना है, 49 न्यूटन। वेट का फॉर्मूला हमने पढ़ा था, क्या था, mg था, मास इंटू में ग्रेविटी। द्रव्यमान हमें निकालना, मतलब मास की वैल्यू तो हमारे पास है नहीं, ग्रेविटी की हमें वैल्यू पता है कितनी होती है, nine point eight metre per second square होती है। यहाँ लिख लेते हैं पूरी तरीके से। यहाँ मास निकालना है तो ये इधर क्या आ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा, तो 49 अपॉन में 9.8। इसको सॉल्व करेंगे, 9.8 इंटू टेन करके इसको सॉल्व किया जाएगा, तो यहाँ से आंसर निकलेगा five K G, five kilogram. Okay, तो ये था चैप्टर नंबर 10 जिसमें हमने जो है कुछ चीज़ें पढ़ी। क्वेश्चंस जो होंगे वो बाद में देखेंगे इनके, ठीक है। Thank you so much.